Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं बेटा क्या है। In a class test the sum of Shefali marks in mathematics and English is 30। एक क्लास टेस्ट हुआ, मान लिया टेंथ क्लास का ही आपका, शेफाली कोई लड़की आपकी क्लास में, उसमें मैथ में और इंग्लिश में उसके दोनों के मार्क्स जो हैं वो 30 आए टेस्ट में। Had she got 2 marks more in mathematics, अगर उसने मैथ में 2 और नंबर ज़्यादा प्राप्त किए हों, and 3 marks less in English, और इंग्लिश में उसने 3 नंबर कम प्राप्त किए हों, the product of their marks would have been 210, 210। तो उसने क्या कहा है, अगर मैथ में उसके 2 नंबर इंक्रीज हो जाएं और इंग्लिश में उसके 3 नंबर डिडक्ट हो जाएं, कट जाएं, तो उनकी प्रोडक्ट जो है वो क्या है, 210 है। Find her marks in 2 subjects, तो दोनों सब्जेक्ट्स में उसके नंबर फाइंड आउट करने हैं हमने। तो उसके लिए क्या करेंगे, आप मैथ या इंग्लिश में से किसी भी सब्जेक्ट के एज्यूम कर लेंगे सबसे पहले। तो क्या करेंगे, लेट शेफाली मैथ मार्क्स, मान लिया मैथ के मार्क्स एज्यूम कर लेते हैं, वो मान लिया क्या है एक्स। अब दोनों सब्जेक्ट के मार्क्स कितने थे बेटा, 30। अगर मान लिया मैथ में उसने 15 मार्क्स एज्यूम गेन किए हैं तो फिजिक्स उसमें इंग्लिश में कितने होंगे, 30 माइनस 15। या फिर मान लिया मैथ में 10 मार्क्स एज्यूम किए हैं उसने, मतलब 10 मार्क्स आए हैं उसके, तो इंग्लिश में कितने हो जाएंगे, 30 माइनस 10 इक्वल टू 20, इस तरीके से लिखते हैं। तो उसके मैथ के मार्क्स तो एक्स एज्यूम कर लिए, तो शेफाली इंग्लिश मार्क्स, इंग्लिश में मार्क्स कितने हो जाएंगे बेटा उसके, 30 माइनस एक्स। मैथ वाले सब्ट्रैक्ट कर देंगे, 30 में से इंग्लिश के आ जाएंगे। ये तो थी हमारी बेसिक इक्वेशन। अब मूव करते हैं अपनी कंडीशन के ऊपर, जो उसने कंडीशन की है, गिवन है, according to first condition. Math में देखेंगे बेटा अपने NCERT में क्या कहा उसने, if math marks are two more, two more मतलब 2 नंबर उसके ज़्यादा हो जाएं, तो शेफाली मैथ मार्क्स क्या हो जाएंगे बेटा, पहले एक्स थे, 2 ज़्यादा हो गए तो एक्स प्लस 2 हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं उसने क्या कहा, और इंग्लिश के मार्क्स 3 मार्क्स लेस हो जाएं तो शेफाली इंग्लिश मार्क्स कितने हो जाएंगे, इंग्लिश मार्क्स पहले कितने थे, 30 माइनस एक्स, इसमें से 3 और सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो कितने आ गए बेटा, 30 में से 3 गए, 27 माइनस एक्स, ये आ गए उसके इंग्लिश के मार्क्स। अब देखते हैं, अब इनकी प्रोडक्ट जो है उसने कितनी बोली है, 210 बोली है। तो क्या करेंगे, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन प्रोडक्ट, ऑफ मार्क्स, कितने मार्क्स हैं उसके, मैथ के कितने हैं बेटा, एक्स प्लस टू, और इंग्लिश में कितने हैं, ट्वेंटी सेवन माइनस एक्स, इन दोनों की प्रोडक्ट कितनी आ रही है, टू हंड्रेड टेन। ये कंडीशन है। अब सिंप्लीफाई करना है बस इसको, x की ट्वेंटी सेवन से मल्टीप्लाई की ट्वेंटी सेवन एक्स, एक्स की माइनस एक्स के साथ की तो माइनस का एक्स स्क्वेयर, टू की ट्वेंटी सेवन के साथ की तो ट्वेंटी सेवन टू जा फिफ्टी फोर, टू की माइनस एक्स के साथ की तो माइनस का टू एक्स, टू हंड्रेड टेन को लेफ्ट हैंड साइड लेके आएंगे तो माइनस का two one zero equal to zero. तो यहाँ पे क्या आ गया, माइनस का एक्स स्क्वेयर, ट्वेंटी सेवन एक्स में से टू एक्स गया तो बेटा प्लस का ट्वेंटी फाइव एक्स, और माइनस का टू वन जीरो में से फिफ्टी फोर अगर सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमारा आ जाएगा फिफ्टी वन फिफ्टी सिक्स, माइनस का one fifty six equal to zero. अब इनके साइन क्या कर लेंगे, रिवर्ट, क्योंकि एक्स स्क्वायर नेगेटिव है तो रिवर्ट कर लेंगे इनके। तो ये क्या हो जाएगी, एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फाइव एक्स हो जाएगा और ये प्लस का वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा इक्वल टू जीरो। ऐसे भी कर सकते हैं, या तो इसको पूरी को माइनस से मल्टीप्लाई कर दो या फिर इन टर्म्स को क्या करो, राइट हैंड साइड ले जाओ, तब भी रिवर्ट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा क्यों रिवर्ट करते हैं। अब हमारे पास इक्वेशन आ गया x square minus twenty five x plus one fifty six, इसको फैक्टराइज करना है। तो सम जो है वो क्या आना चाहिए हमारा, माइनस का ट्वेंटी फाइव, और प्रोडक्ट जो आनी चाहिए वो क्या आनी चाहिए, वन फिफ्टी सिक्स। ऐसे फैक्टर फाइंड आउट करने हैं। वन फिफ्टी सिक्स के अगर फैक्टर करते हैं थर्टीन इंटू ट्वेल्व तो वन फिफ्टी सिक्स होता है, थ्री टू जा सिक्स, हाँ। और माइनस ट्वेंटी फाइव चाहिए तो क्या करेंगे, दोनों को माइनस ले लेंगे, माइनस थर्टीन और माइनस ट्वेल्व क्या हो जाएंगे, माइनस ट्वेंटी फाइव, मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस का वन फिफ्टी सिक्स। तो इक्वेशन क्या आ गई, x square minus thirteen x minus twelve x plus one fifty six equal to zero. First two term में से कॉमन क्या आ गया बेटा, एक्स, तो एक्स माइनस थर्टीन। अब आगे क्या करेंगे, इनमें से कॉमन क्या आ गया, माइनस का ट्वेल्व, तो अंदर क्या हो गया, x minus thirteen equal to zero. तो यहाँ पे एक्स माइनस ट्वेल्व और दूसरे फैक्टर जो आया है वो क्या है, x minus thirteen equal to zero. दोनों को जीरो के इक्वल पुट करेंगे, x minus twelve equal to zero, x minus thirteen equal to zero, तो एक्स इक्वल टू ट्वेल्व और एक्स इक्वल टू थर्टीन। तो यहाँ पे दोनों पॉजिटिव वैल्यू आई है, दोनों पॉसिबल हैं, तो हमारे दो केस बनेंगे यहाँ पे इस क्वेश्चन में। केस फर्स्ट क्या होगा बेटा, यहाँ पे देख लेते हैं। केस फर्स्ट, एक्स जो थे वो किसके मार्क्स थे, मैथ के, शेफाली मैथ मार्क्स क्या थे, equal to x equal to कितने मान लिए, ट्वेल्व। तो शेफाली इंग्लिश मार्क्स कितने हो जाएंगे बेटा, इंग्लिश मार्क्स कितने थे, थर्टी माइनस एक्स, तो क्या करेंगे, thirty minus twelve is equal to क्या आ जाएगा, एटीन। तो इंग्लिश के मार्क्स कितने हो गए, एटीन। फर्स्ट कंडीशन तो ये आ गई हमारी, अगर मैथ में बारह मार्क्स हैं तो उसके इंग्लिश में कितने हो गए, एटीन। केस नंबर सेकंड पे मूव करते हैं। अब दो केस है ना, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, शेफाली मैथ मार्क्स x equal to क्या आ गए 13। तो इंग्लिश के मार्क्स कितने हो जाएंगे बेटा उसके, इंग्लिश मार्क्स क्या थे, 30 माइनस एक्स करेंगे तो 30 माइनस एक्स की वैल्यू क्या है 13 इज इक्वल टू क्या आ गए 17। या तो मैथ में 13 कोमा 17 ये कंडीशन होगी, या फिर पहली क्या थी हमारी 12 कोमा 18 ये कंडीशन होगी। इन दोनों में से कोई भी कंडीशन उसकी हो सकती है। इन दोनों को अगर हम किसी भी इक्वेशन में, इस इक्वेशन में पुट करके देखते हैं तो हमारी left hand side equal to right hand side आएगी, तो उससे हमारा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, वेरीफाई कि क्वेश्चन बिल्कुल करेक्ट है। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर होगा। कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अच्छा सा कमेंट कीजिए। Thank you students.